साथियों नमस्कार, मैं राम प्रताप सिंह कुशवाहा और आप सुन रहे हैं ज्ञान एंड नॉलेज का प्रोग्राम manthan. और आज का विचार, आज का विचार बहुत ही महत्वपूर्ण है और बिल्कुल प्रमाणिक है। मतलब एकदम जो कहा जाता है ना, प्रत्यक्ष को उदाहरण की क्या आवश्यकता है। विषय है राष्ट्रीय झंडे की गरिमा। आखिर राष्ट्रीय झंडा किसको ये गर्व और सम्मान प्राप्त होता है? वास्तव में जो निश्चल भाव से देश की सेवा और समाज की सेवा करता है, जन सेवा करता है, उसको ये प्राप्त होता है। जो देश की अखंडता और देश की संप्रभुता और जन सेवा, जन सेवक होकर करता है, उसको ये अभीष्ट गौरव प्राप्त होता है। अब मैं ऐतिहासिक चर्चा भी करूंगा और आज की चर्चा करूंगा कि आज माननीय पूज्य श्री रतन नवल टाटा जी आज पार्थिव शरीर उनका पंच तत्व में विलीन हो गया और राष्ट्र की तरफ से भारतीय तिरंगा समर्पित किया गया। मतलब हम सब 140 करोड़ लोग आज उस पावन आत्मा के लिए नमस्तक हो गए। देखिए, हम आपको प्रत्यक्ष बता रहे हैं, हम पुलिस विभाग में रहे हैं और लगभग 1008 मृतक आत्माओं के पंचायतनामा हमने भरे हैं या भरवाए हैं। 1008, हाँ, ये भी बात पक्की है, गिनती भी की जा सकती है। और हमने बहुत बहुत सज्जन और बहुत बहुत महानुभावों के भी पंचायतनामा भरे हैं और बहुत ही अत्याचारी और बलात्कारी और दुर्दिन, मतलब वो दुर्जन, उनके भी पंचायतनामा भरे हैं। पूरा पार्थिव शरीर को सम्मान हमारी समझ से जो बहुत बड़ी आत्मा होती है उसको मिलता है। हाँ, अब हम ऐतिहासिक सारे ग्रंथ पूरी दुनिया के उठा रहे हैं। भाई देखो, हम तो पूरे दुनिया के ग्रंथ उठा लो आप, वेद से लेके गीता जी और सब रामचरितमानस, रामायण सब उठा लो और सब पे आज पर चर्चा करो कि ये सम्मान सबसे पहले दुनिया में किसने किसको दिया। प्रश्न ये है। बड़ा हमारा manthan बड़ा वैसा होता है, आप लोग सुनते हो लेकिन अपने मिलने जुलने वालों को नहीं भेजते हो भाई, तो फिर ज़रा थोड़ा सा कष्ट होता है और निराशा होती है। भाई थोड़ा भेजा करो जन जागृति के लिए। देखो हम कितना बड़ा रहस्य आपको बताने जा रहे हैं, पूरी दुनिया का रहस्य बताने जा रहे हैं चैलेंज के साथ। देखिए, आप ऐतिहासिक दृष्टि से देखिए, प्राचीन आदिकाल से सबसे पहला सम्मान और गौरव मिला है पक्षीराज जटायु जी को। और किसने दिया है? भगवान प्रभु श्री राम लला जी ने।
आप समझ गए आप? उठा लो, पूरी दुनिया का साहित्य उठा लो आप। किसी ने किसी भी संस्कृति में, चाहे रोम हो, चाहे मेसोपोटामिया हो, चाहे कोई भी सभ्यता हो, किसी ने मना नहीं किया कि आप कुछ लिखो मत अपने समाज के लिए अच्छा। लेकिन भारतीय सोच आप देखो, और उसी से, उसी जटायु जी की परंपरा से ही अंग्रेज़ों ने नकल करके विक्टोरिया क्रॉस और भारत, स्वतंत्र भारत ने परमवीर चक्र और दुनिया के अन्य राष्ट्रों ने वीरता के पदक देना प्रारंभ किए हैं और श्रेष्ठ अपने नागरिकों को भी पदक देना प्रारंभ किए हैं। पूज्य रतन टाटा जी को पद्म भूषण और पद्म श्री दोनों भारत के जो पदक हैं, अब उनको भारत रत्न भी मिलना चाहिए मरणोपरांत, उसके वो हकदार हैं। और अच्छा एक पुलिस विभाग में और एक अनुभव हुआ कि जो कुछ सज्जन ऐसे होते हैं जो बहुरूपिया होते हैं, मतलब होते वो कुछ अंदर से कुछ और हैं और ऊपर से कुछ और दिखाई देते हैं, उनको ये सम्मान नहीं मिला। हाँ हमने खूब देखा प्रैक्टिकल वे में, उनमें उनके उनके सम्मान में जो अंतिम सम्मान मिलता है उसमें कोई ना कोई व्यवधान आ जाता है, जैसे आंधी आ गई, पानी आ गई, बम विस्फोट हो गया या और कोई बात हो गई, पार्थिव शरीर को पूरा सम्मान नहीं मिल पाता। वो बहुरूपिया के रूप में उनको तिरंगा जरूर मिल जाता है, लेकिन ऐसा गौरवमयी तिरंगा तो उन्हीं को मिलता है जो महान आत्मा होते हैं, जो देश, समाज, जन सेवा के लिए इस पृथ्वी पर आते हैं, कुछ करने के लिए। अच्छा, कुछ करने के लिए ही आदमी आता है। कितने आदमी भ्रम में रहता है भीष्म पितामह की तरह, ऐ, ऐ, करता वही, कर वही पाता है जो ईश्वर चाहते हैं। गीता गलत नहीं हो सकती। हाँ, अब भाई देखिए 2022 में आखिरी संबोधन दिया था रतन टाटा जी ने, क्या उसके बाद वो और कुछ नहीं दे सकते थे? भाई रहे तो वो चार साल और, तीन मतलब 2024 दो साल और रहे। आसाम में आखिरी संबोधन दिया था, उसमें उन्होंने संबोधित करते कहा था कि हमारा देश का गर्व ऊंचा होगा और भारत का तिरंगा झंडा हमेशा विश्व में लहराएगा। आखिरी संबोधन आसाम में, और उसी के साथ सात कैंसर अस्पताल उन्होंने उसी दिन उद्घाटित किए थे माननीय प्रधानमंत्री जी और मुख्यमंत्री आसाम के सामने। देखिए, जो अच्छा कार्य करेगा उसे अच्छा ही कहा जाएगा हमारे चैनल से, और जो निंदनीय कार्य करेगा उसे निंदनीय कहा जाएगा, क्योंकि भाई हम तो रामचरितमानस से विमोचन करते हैं ना, गलत कैसे कर सकते हैं। तो चलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद। आज का विचार कैसा लगा इस पर अपनी प्रतिक्रिया भी दीजिए। धन्यवाद, धन्यवाद।